कंपनी का इतनी दबदबा है कि यहाँ पर डर, जनता को डराया जाता है, धमकाया जाता है, भगाया जाता है और नहीं भागने पर उस पर एफआईआर दर्ज करा करके उसको किसी एन केन बहाने करके उसको जेल में डाल दिया जाता है। यहाँ पर यही देखा जा रहा है।
जिस तरह से बोला कि यहाँ से hazaribagh ले जाया जाता है अगर कोई भी accident होता है तो barkagaon में ऐसा इलाज क्यों नहीं है? हम आपसे पूछेंगे, हम और किसी से नहीं पूछेंगे। आपको, आप जनप्रतिनिधित्व को बने हुए एक साल हो गए, लेकिन एक साल में आज तक आप लोगों ने इलाज की व्यवस्था नहीं करा
हम लोग का यहाँ से रॉयल्टी एक साल में 200 करोड़ रुपया जा रहा है और यहाँ कोई विकास नहीं हो रहा है। बाहर बाहर सब विकास हो रहा है, यहाँ हम लोग का खाली विनाश हो रहा है। यहाँ से छः महीना पहले barkagaon बीडीओ साहब के साथ में हम लोग सात आठ मुखिया हम लोग बैठ के वार्ता किया गया था कि एक साथ बस नहीं चले, कम से कम दस दस मिनट के अंतराल में चले। कि जिस हाँ एक साल हो गया है, मगर अभी तक कोई पहल नहीं किया गया है।
एक साल हो गया वो बात को, एक साल हो गया वो बात।
एक, एक साथ ट्रेन के तरह एकदम हमेशा चलते रहते गाड़ियाँ।
Badkagaon में एक भीषण सड़क हादसा हुआ। अभी हमारे साथ उप प्रमुख वचनदेव हैं, समझेंगे उनसे कि क्या हुआ और कैसे हुआ। वचनदेव, क्या हुआ और कैसे हुआ?
देखिए, यहाँ पर कंपनी का जो बस आ रही थी और इधर से ये ड्राइवर है और टर्बो लेकर के जा रहा था।
नकुल जी,
इसी बीच में मोड़ के पास बस इतना स्पीड से आ रहा था कि टर्बो को मारते हुए एकदम आगे निकलने का प्रयास किया, लेकिन दोनों में ऐसा एक पॉल था जो कि रोक दिया और उसमें ये ड्राइवर जो इस तरह से फंस गया कि उसको निकालना मुश्किल हो गया और न निकालने के कारण ये बहुत देरों तक रहा। लेकिन यहाँ पर स्थानीय लोग थे, काफ़ी प्रयास के बाद निकाला गया और निकालने के साथ साथ hazaribagh ले जाने के क्रम में ही इनकी मौत हो गई।
लेकिन बस किसका था, कौन से कंपनी का बस?
बस कंपनी का है, ये एनटीपीसी त्रिवेणी का होगा।
और टर्बो चाल, टर्बो पता चला किसका है?
टर्बो पता चला है,
तो ये, ये जो, ये जो लोग ये कहाँ से आ रहे थे? hazaribagh से आ रहे थे ये लोग टर्बो वाले?
ये टर्बो वाले hazaribagh से आ रहे थे और बस barkagaon तरफ से आ रही थी। इसी बीच में मोड़ के पास ये घटना घटी है।
तो आप लोग जनप्रतिनिधि हैं, आप भी उप प्रमुख हैं barkagaon के, तो आपने देखा है कभी जितनी भी गाड़ियां हैं इनकी, त्रिवेणी की और एनटीपीसी की, जितनी रफ चलती हैं ये गाड़ियां, ना पुलिस प्रशासन इसके ऊपर ध्यान देता है, ना कभी आप लोग कभी इतनी तत्परता दिखाए हैं इसको एक्शन लेकर।
जी
आज उसकी बड़ी घटना का शिकार हो गया ये गरीब आदमी।
जी, हम लोगों ने जब hazaribagh में जिला स्तरीय डी एम एफ टी की बैठक होती है तो उसमें डीसी मैडम और सांसद महोदय के समक्ष हमने खुद अपने उप प्रमुख होने के नाते, जब से मैं जनप्रतिनिधि के रूप में उप प्रमुख बना तो हमने और संबंधित जो प्रभावित क्षेत्र है, कोल खनन के प्रभावित क्षेत्र, उन सभी लोगों ने, हम लोगों ने बात रखा कि कंपनी या तो अपना खुद का रोड बना ले या फिर कंपनी का अब जो बेल्ट के माध्यम से जो कोयला ढुलाई होने लगा है तो ये गाड़ी को जो गाड़ी से डंप ले जा रहा है तो उसको पूर्णतः बंद कर दे। अगर इसके पास कागज़ है तो ये कागज़ के माध्यम से लेगा और नहीं है कागज़ तो बिना कागजी कार्रवाई के इन लोग एक भी गाड़ी नहीं लेंगे। लेकिन यहाँ पर देखा जाता है कि कंपनी का मनमाना रवैया है, प्रशासनिक अधिकारी भी हैं, या इस पर कोई किसी तरह का कोई नकल नहीं कस रहे हैं। हम लोग जो त्रिस्तरीय पंचायत चुनाव के जनप्रतिनिधिगण हैं, हम लोग लाख प्रयास कर रहे हैं, लेकिन हम लोग को बातों को सुना नहीं जाता है, जिसकी घटना ये पारंपरिक हम लोग को प्रत्येक सप्ताह दो सप्ताह में देखने को मिलता है। ये बात हमने पूरी जवाबदेही के साथ हमने जिला के डीएमएफटी में उठाया था, लेकिन हमारे नेता लोग जो हैं और खुद डीसी मैडम जो हैं सब आश्वासन देते हैं और होता कुछ नहीं है, धरातल पर कुछ नहीं दिखता है, होता खसीर पर बातों की बात है और कुछ होने को है नहीं। यहाँ पर यहाँ के स्थानीय लोग हैं, यहाँ धूल खा रहे हैं, मिट्टी खा रहे हैं, गर्दा खा रहे हैं और तो और यहाँ पर अपना जान भी दे रहे हैं। लेकिन बड़कागांव के लिए ये दुर्भाग्य है कि यहाँ पर किसी भी तरह की कोई स्वास्थ्य संबंधी व्यवस्था है और ना ही यहाँ के प्रभावित क्षेत्र उन लोग के लिए कोई उचित व्यवस्था दिया जा रहा है।
व्यवस्था है।
बस यहाँ से सिर्फ खनन का कार्य करके ढुलाई, यहाँ का कोयला को ढुलाई किया जा रहा है, यहाँ का संपत्ति किसी और राज्य में बेचा जा रहा है और यहाँ को त्राही त्राही किया जा रहा है। यहाँ जनता हर रूप से त्राही माम है।
आप क्या चाहते हैं? अभी अभी जो होना था तो हो गया, आप क्या चाहते हैं?
हम चाहते हैं कि यहाँ पर तत्काल ये जो ड्राइवर की मृत्यु हुई है तो तत्काल इस पर प्रशासनिक अधिकारी अपनी कमान संभाले और यहाँ पर मुख्य रूप से hazaribagh जिला उपायुक्त महोदया यहाँ पर उपस्थित हो, साथ ही साथ सांसद महोदय उपस्थित हो और जो यहाँ पर जनता के हित के लिए जो जाने जाते हैं कि जनता के हित के लिए हम लोगों को लड़ना है, वो भी यहाँ आकर के अपने बातों को रखे, ताकि यहाँ की जो संसाधनों की कमियाँ हैं, जो यहाँ पर जनता जो त्राहिमाम हो रहे हैं, उनको उचित लाभ यहाँ पर मिले। इसलिए हम लोग भी तत्पर हैं और यहाँ के जो जिला प्रशासन है वो भी यहाँ के जनता को लाभ पहुँचाने में मदद करे, ना कि यहाँ पर दिन ब दिन यहाँ पर मृत्यु की सैया पर लेटाने का काम करे।
चलिए, और भी यहाँ ग्रामीण हैं, समझेंगे, मुखिया जी हैं, बरवाडी के मुखिया जी हैं, उनसे भी समझेंगे। मुखिया जी, आए दिन यहाँ पे accident होते रहता है, आप हमारे चैनल पे भी हम दिखाते रहते हैं, पर सिर्फ हम दिखाते हैं, इसका सोल्यूशन आज तक नहीं निकला है। इसमें जो मरते हैं वो गरीब आदमी अभी यहाँ पे लेटा है, वही गरीब आदमी मरता है जो रोजी रोटी के लिए गाड़ियाँ चलाते हैं और जो रोज रोज काम करते हैं।
देखिए, यहाँ पे हम लोग आज ये नया कहानी नहीं है। यहाँ पे हमको लगता है कि साल भर में हमको लगता है बीस से पच्चीस accident होते रहता है और कंपनी अपना मनमौजी से जैसे मन करता है, नशा के झोंक में गाड़ी इधर से उधर मतलब अपना चलाते रहती है। अभी से जस्ट एक महीना पहले एक बरवाडी का बुजुर्ग साइकिल से आ रहा था, सुबह का वो सब का जो कंपनी का गाड़ी बस थी वो हल्का टक्कर दे के वहाँ से निकल गई। उसमें हम बात रखे तो कंपनी का आदमी आया, ले गया, इलाज कराया, फिर प्राइवेट से इलाज हुआ, बोला कि हम पैसा देंगे। पंद्रह हज़ार खर्चा हुआ, उसमें एक चौवन्नी अभी तक नहीं मिला उसको, पीड़ित <coughs> गरीब परिवार को। और आज का दुर्घटना जो है, हम या हमको लगता है सौ मीटर दूर घसड़ के ले गया है बस टर्बो का। उसका बाद यहाँ के लोकल जनता लोग उसको निकाला। उसके बाद इसको ले गया यहाँ से hazaribagh. कंपनी का आदमी, कंपनी का आदमी वहाँ गया, किसी प्रकार उसको मृत्यु हो गया। कंपनी का आदमी पूरा वहाँ से, वहाँ से निकल गया, उसको लाश को बेलावारिस छोड़ के।
तो मतलब इतना दुर्भाग्य है कि हमारे पास इतनी बड़ी बड़ी कंपनियां यहाँ पे माइनिंग कर रही है, लेकिन हमारे पास अच्छा हॉस्पिटल नहीं है जिसको हम ह- barkagaon पहले लेके जाएंगे या पहले hazaribagh लेके जाएंगे?
हम लोग अब अब आए थे, जैन सिन्हा जी आए थे शान में, हम लोग वार्ता भी किए कि यहाँ का कम से कम प्रभावित विस्थापित एरिया में यहाँ जो हॉस्पिटल स्वास्थ्य में है वहाँ अल्ट्रासाउंड और एक्सरे का मशीन दिया जाए डीएमएफटी फंड से। हम लोग का यहाँ से रॉयल्टी एक साल में 200 करोड़ रुपया जा रहा है और यहाँ कोई विकास नहीं हो रहा है, बाहर बाहर सब विकास हो रहा है, यहाँ हम लोग का खाली विनाश हो रहा है। एगो हम लोग का विकास सलाहकार समिति का गठन हुआ था पूर्व मुखिया का। हम लोग एक साल से डीसी मैडम यहाँ हम लोग गए, 10 से 20 बार हम लोग गए, आज होगा कल होगा, आश्वासन के अलावे कुछ हम लोग का नहीं हुआ। वहाँ से अब बोला जाता है कि आप जाइए यहाँ पे ब्लॉक में और वहाँ फाइल जो है वहाँ पे रखा हुआ, यहाँ से जाएगा तो वहाँ। उसके बाद एसी साहब के पास कुछ दिन रहा, उसके बाद फिर डीसी यहाँ आए, फिर उसके बाद हम लोग फिर गए यहाँ पर हाल 4 दिन पहले, फिर हम लोग का आश्वासन मिला कि ठीक है 2 दिन के बाद होगा, 4 दिन के बाद होगा। उसके अलावा कुछ आश्वासन हम लोग का नहीं हुआ। विकास सलाहकार समिति हम लोग का बना रहता तभी जो दुर्घटना हो रहा है, ये दुर्घटना कम से कम हम लोग जितना भी जनप्रतिनिधि है हम लोग बैठ के निराकरण हम लोग करते हैं। अभी तक ले हम लोग पश्चिमी में हम लोग 8 मुखिया हम लोग आते हैं, उसमें हम लोग आज से 2-3 महीना पहले गए थे सिकरी ऑफिस, वहाँ पे बोला गया कि ठीक है आप लोग का हर मंथ बैठ के डिसाइड किया जाएगा कैसे चलाना है कंपनी, नहीं चलाया चलाया जाएगा, मगर अभी तक ले कोई उसमें वार्ता नहीं किया गया है। कंपनी जैसे मन करता है वैसे अपना चलते रहता है।
एक और एक और है वचन दे, हम हमारा सवाल एक ये है कि अगर हम इतनी बड़ी कंपनियां यहाँ पे चल रही है और jharkhand में सबसे ज़्यादा रेवेन्यू देने वाला जिल प्रखंड है ये barkagaon प्रखंड है, लेकिन अभी तक हम आपने जिस तरह से बोला कि यहाँ से hazaribagh ले जाया जाता है अगर कोई भी accident होता है, तो barkagaon में ऐसा इलाज क्यों नहीं है? हम आपसे पूछेंगे, हम और किसी से नहीं पूछेंगे। आपको आप जनप्रतिनिधित्व को बने हुए एक साल हो गए, लेकिन एक साल में आज तक आप लोगों ने इला- इलाज की व्यवस्था नहीं करा सके।
हम लोग व्यवस्था के लिए हमेशा तत्पर हैं। डीसी मैडम को हमेशा हर बार हम लोग आगाह कर रहे हैं, लेकिन वो भी बोलते हैं कि अब हो जाएगा। हम लोग खुद ब खुद अपने, हमारे पास रिकॉर्डिंग है कि हमने डीसी मैडम को को लिख बोला है डीएमएफटी की मीटिंग में कि मैडम यहाँ पर barkagaon में प्रभावित क्षेत्र है तो कम से कम यहाँ की जो मूलभूत समस्या है उस पर आप त्वरित कार्रवाई करें। वहाँ पर, यहाँ पर कम से कम जो हमारा सीएचसी सेंटर है उसमें कम से कम एक्सरे मशीन होना चाहिए, अल्ट्रासाउंड का मशीन होना चाहिए और भी अनेक अनेक प्रकार के हम लोगों ने बात रखी है, लेकिन यहाँ पर सुनता ही नहीं है। कंपनी का इतनी बड़ी दबदबा है कि प्रशासनिक अधिकारी जो है सब मौन बैठे हुए हैं। यहाँ पर यही हम लोग को देख देखते आ रहे हैं। यहाँ पर अभी बताते हैं, अभी हमारे थाना प्रभारी हैं, वो वो खुद ब खुद यहाँ पर ऐसे कि हम लोग को बोल रहे थे जाने के लिए, लेकिन हम लोगों ने डटा और अभी हम लोगों ने डट कर रहेंगे। जब तक यहाँ पर प्रशासनिक अधिकारी नहीं आएंगे, जिला प्रशासन नहीं आएगी, तब तक हम लोग यहाँ से हटेंगे नहीं। क्यों ना हम लोग पर केस एफआईआर किया जाए, क्योंकि पिछले बार 2017 में भी ऐसा हुआ था और हमारे पर भी केस किया गया था। और ऐसे कंपनी का इतनी दबदबा है कि यहाँ पर डर, जनता को डराया जाता है, धमकाया जाता है, भगाया जाता है और नहीं भागने पर उस पर एफआईआर दर्ज करा करके उसको किसी एन केन बहाने करके उसको जेल में डाल दिया जाता है। यहाँ पर यही देखा जा रहा है, लेकिन हम लोग भी अब डटे रहेंगे।
अब यहाँ जो परिजन है वो आए हैं, जरा आप देखिए कि जो गरीब तबका लोग है वो कैसे रहते रहेंगे यहाँ पे।
एक मिनट। यहाँ पे कन्वेयर बेल्ट चालू हो गया तो यहाँ वार्ता किया गया था कि मान के जो इधर का रोड है अपना व्यापार को बनावे, और अभी इधर से ट्रक हाईवा चलते रहता है, यहाँ का पब्लिक को बहुत नुकसान पहुँच रहा है। वो अपना कन्वेयर बेल्ट है, अपना कोयला ले जाए, हम लोग का कोई दुख तकलीफ नहीं है। और यहाँ से छः महीना पहले Badkagaon बीडीओ साहब के साथ में हम लोग सात आठ मुखिया हम लोग बैठ के वार्ता किया गया था कि एक साथ बस नहीं चले, कम से कम दस दस मिनट के अंतराल में चले, कि जिसमें हाँ एक साल हो गया है, मगर अभी तक कोई पहल नहीं किया गया है।
एक साल हो गया वो बात को, एक साल हो गया वो बात।
एक, एक साथ ट्रेन के तरह एकदम हमेशा चलते रहते गाड़ी, और हवा में चलती है, हमको लगता है कि उसको नशा करके ही हमेशा चलता है गाड़ी। यहाँ पे बस भी चल रहा है तो नशा करके चल रहा है कंपनी का।
चलिए, ये है यहाँ का हाल। अगर आप देखेंगे कि जिस तरह से यहाँ पे एनटीपीसी, जिसको भारत का सबसे महारत्न कंपनी बोला जाता है, वहाँ के जो लोग हैं, जहाँ से ये खनन कंपनियाँ खनन कर रही है, जिनके ज़मीन पर ये खनन कर रही है, वहाँ पे एक हॉस्पिटल भी नहीं है इलाज करने के लिए। आपको बता दें कि हमारे चैनल में ही एक सिकरी में एक लड़का का accident हुआ था, अगर उसका इलाज अगर सही सही समय पर हो जाता तो शायद उसकी जान बच जाती। और ये भी जो आदमी आप मेरे पीछे देख रहे हैं, ये भी अगर इसका इलाज शायद अगर Badkagaon में हो जाता, जिसको बोलते हैं कि फर्स्ट एड जिसको बोलते हैं, जहाँ पे accident होता है, अगर उसी समय अगर इसको फर्स्ट एड दिया जाता तो शायद बहुत सारी जानें बच सकती हैं, पर इसके ऊपर किसी को कोई ध्यान नहीं है। आप देखिए कि लोग यहाँ पे हैं, इनके परिजन हैं, और भी आगे हमको दिखाएंगे कि किस तरह से है। बने रहिए आप मेरे साथ। मेरा नाम है अमित और आप देख रहे थे the panchayat news. नमस्कार।